Everyone, welcome to you in my YouTube channel Lesson Digest. In this video, we shall learn about formal sector credit in India, especially the differentiate between formal sector and informal sector credit. This is the sixth video of class 10th economics, that is money and credit. Money and credit का ये सिक्स वीडियो है। उससे पहले हम लोग फिफ्थ वीडियो बना चुके हैं, अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखिए क्योंकि ये रिलेटेड है। इसमें खास करके हम लोग पढ़ेंगे FORMAL SECTOR क्या होती है और informal sector क्या होती है, और साथ में दोनों के बीच में डिफ्रेंशिएट होगा जो CREDIT में जो उधारी हम लोग लेते हैं, लोन लेते हैं, उसमें डिफ्रेंशिएट करके बताया जाएगा। FORMAL SECTOR सबसे पहले जानेंगे। Sometimes we are taking loans from bank, cooperatives, ये इस सब जगह से हम लोग क्या लेते हैं, लोन्स लेते हैं। और ये जो लोन है इसी को क्या बोला जाता है, FORMAL SECTOR लोन बोला जाता है। हम लोग लोन के बारे में नहीं बताएंगे, पहले FORMAL SECTOR समझना जरूरी है। और इस FORMAL SECTOR को खास करके it is regulated by the governments, हमारे गवर्नमेंट्स ऑफ इंडिया के द्वारा रेगुलेट होगा। Second thing, supervise the RBI. Here हमारे देश का जो सेंट्रल बैंक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, उसके द्वारा ये सुपरवाइज्ड होता होगा। और कौन सा कौन सा, जैसे कि मैं पहले बताया हूँ, बैंक्स हो गया, कोऑपरेटिव सोसाइटी हो गया, ये सब क्या होता है, FORMAL SECTOR लोन्स होती है। आपके पेरेंट्स कभी कभार आप लोग बैंक से लोन लेते होंगे, कोऑपरेटिव से लोन लेते होंगे, आपको पता होगा। तो ये क्या होता है, FORMAL SECTOR लोन है। और क्योंकि FORMAL SECTOR लोन का रेट ऑफ इंटरेस्ट कम है तो ज़्यादातर उसी जगह से लोन लेना अच्छा भी है और बढ़िया भी है, क्योंकि हम लोग को जो ब्याज का रेट है कम देना पड़ता है। लेकिन informal SECTOR, जैसे कि मैं आप लोगों को बता दूं, कभी कभार हम लोग फ्रेंड से, रिलेटिव से, मनी लेंडर, साहूकार जैसे बोलते हैं, उन लोगों से हम लोग लोन लेते हैं। तो ये खास करके हो गया informal SECTOR, और उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट जो होता है वो ज़्यादा होता है। सब FORMAL SECTOR उसी को बोला जाएगा जो गवर्नमेंट के द्वारा कंट्रोल होगा, आरबीआई के द्वारा सुपरवाइज होगा, सुपरवाइज्ड होगा, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, FORMAL SECTOR बोला जाता है। और बैंक है, जैसे कि FORMAL SECTOR हम लोग बैंक से लोन लेते हैं, है नहीं, तो बैंक क्या करता है, पूरा गाइड में रहता है। किसके गाइड में, आरबीआई। बैंक को कुछ सर्टेन मनी क्या करता है, जमा रखना पड़ेगा आरबीआई के पास, और अपने जितने सारे लेन देन होता है, जितने सारा इन्वेस्टमेंट बोलिए, डिपॉजिट्स बोलिए, है ना, विड्रॉल बोलिए, लोन्स एक्टिविटीज, हर कुछ चीज़ का इंफॉर्मेशन बैंक क्या करेगा, सबमिट करेगा आरबीआई के पास। Bank have to submit information to RBI. RBI के पास बैंक क्या करेगा, सब पैसा जो है वो सबमिट करेगा।
ये था FORMAL SECTOR और informal sector के बारे में थोड़ा बता दिया। खास करके आप लोग का क्वेश्चन आता रहता है differentiate between formal and informal sector, उसी को हम लोग देखेंगे। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ध्यान से देखिए, डिफरेंशिएट करके लिखा गया है क्योंकि हम लोग FORMAL SECTOR जान चुके हैं, अब उसके बारे में डिटेल्स में देखेंगे। वन वन पॉइंट कंपेयर करके बता रहा हूँ। First point, the loan taken from formal sector like banks, cooperative society etcetera are called the formal credit. जो कि जो लोन हम लोग क्या करते हैं इन सभी जगह से लेते हैं उसी को formal credit बोला जाता है। उसके उल्टा में the credit taken from friends, relatives, money lender, इन सभी लोगों से जब हम लोग credit लेते हैं that is informal credit. I hope it is clear to you. Second point इसका अगर देखा जाएगा, सुपरवाइज द आरबीआई। मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ FORMAL SECTOR का कंट्रोल रहता है आरबीआई के पास, लेकिन इसमें कोई no organisation which supervise the credit. It mean जैसे कि आप लोग फ्रेंड से आप लोग लोगे, थोड़ी जाके उन लोग आरबीआई के पास सब अपने डिटेल देंगे। ये मनी अपना पर्सनल मनी है, अपने रिलेटिव से, फ्रेंड से, कभी कभार साहूकार से लेते हैं। इतना साहूकार लोगों के पास आरबीआई आके कभी कागजात नहीं माँगता है। तो ये सब क्या होती है बेटा, ये नॉन informal sector का है। फिर क्या होता है, थर्ड पॉइंट आप लोग देख सकते हैं, लो इंटरेस्ट रेट होता है, यानी कि जो ब्याज का रेट है वो बहुत कम होता है और इसमें ज़्यादा होता है। एकदम सिंपल पॉइंट्स में लिखा गया है ताकि आप लोग चीज़ें को समझ सकें। फिर need collateral compulsory, here collateral मतलब मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, जो डॉक्यूमेंटेशन आप लोगों का है FORMAL SECTOR में कंपलसरी है, क्योंकि आप कल दोगे या नहीं दोगे उससे कोई प्रॉब्लम हो सकता है, तो आपको डॉक्यूमेंटेशन तो देना पड़ेगा ही पड़ेगा। लेकिन कभी-कभार हमारा ये होता है जैसे कि साहूकार वगैरह भले आप लोगों से कभी-कभार डॉक्यूमेंटेशन लेते हैं, लेकिन फ्रेंड से या रिलेटिव से ये तो हमें पहचानते हैं, जो पहचानता है वही देता है, उनके पास हम थोड़ी डॉक्यूमेंटेशन रखते हैं। तो इसीलिए इस नाम से लिखा गया है कोलेटरल not compulsory. Collateral है कि नहीं, जो गिरवी वगैरह भी हम लोग जो कुछ रखते हैं इसमें कंपलसरी कुछ नहीं है, हालाँकि कभी कभार है, इसी नाम से not compulsory, यानी कि कभी है कभी नहीं है। लेकिन FORMAL SECTOR में आपको कोलेटरल डॉक्यूमेंटेशन और आप लोगों का जो गिरवी रखने का जो सामान कुछ ना कुछ देना पड़ेगा ही पड़ेगा, नहीं तो आपको credit नहीं मिलेगा। इसी नाम से FORMAL SECTOR में आम जनता, खास करके गाँव में रहने वाले लोग वो लोन लेने नहीं जाते हैं। क्यों? इतने सारा प्रॉब्लम होगा भैया, कौन जाता है इतना प्रॉब्लम है, डॉक्यूमेंटेशन करके गिरवी कौन रखेगा, बैंक वाले है ना डरते हैं। लेकिन जो पढ़े लिखे हैं वो क्या करते हैं, खास करके formal credit लेते हैं क्योंकि रेट ऑफ इंटरेस्ट कम रहता है। डॉक्यूमेंटेशन से क्या मतलब, कोई डरने का जरूरत नहीं।
लास्ट पॉइंट क्या है, fixed interest rates and terms of condition. जो टर्म्स ऑफ कंडीशन हो या रेट ऑफ इंटरेस्ट, आप लोग स्टार्टिंग से जितना बोल दिया गया है उतना ही होगा। लेकिन ऐसा कभी कभार होता है जो informal sector से लोन लिया करते हैं वो क्या है, क-, आप लोग को जब इंटरेस्ट रेट जब देते हैं उस समय थोड़ा कम किए रहते हैं और बोलेंगे भैया आप पैसा नहीं दे रहे हो तो आपको ज़्यादा भी बढ़ा सकते हैं या कम कर सकते हैं, उसका कोई फिक्स नहीं है। Term and condition, term of condition कोई फिक्स नहीं है, रेट ऑफ इंटरेस्ट कोई फिक्स नहीं है, किसी के पास ज़्यादा किसी के पास कम है। लेकिन ये जो बैंक से कोऑपरेटिव से ये सब क्या है, टर्म एंड कंडीशन जो भी कुछ चीज़ें होगा वो एकदम फिक्स पहले से हुआ होगा। Thank you for watching Lesson Digest. और एक वीडियो में हम लोग इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। Once again thank you for watching Lesson Digest.